आप हेल्दी और फिट रहने के लिए अपने डाइट से लेकर जिन में पसीने बहाने तक ना जाने किन-किन बातों का पूरा खयाल रखते हैं मगर आपने सुना ही होगा कि किसी भी चीज की जादा मात्रा नुकसान दायक होती है तो कुछ ऐसा ही आपके फिटनेस प्लान के साथ भी हो सकता है हेल्थ और फिटनेस प्लान अपनाना बहुत अच्छी बात है लेकिन तई बार आपकी हेल्दी हैबिट्स इतनी जादा बढ़ जाती हैं कि वो आपकी सिहत के लिए नुकसान दायक हो सकती है आई आपको बताते हैं ऐसे ही कुछ हल्दी हैबिट्स के बारे में जिनको जादा तवज्जु देने पर शरीर पर उल्टा असर होने लगता है जादा स्ट्रेचिंग अगर आप एक्सराइस के पहले शरीर को स्ट्रेच करते हैं तो यह अच्छी बात है लेकिन स्ट्रेचिंग से शरीर के अंगों और जूडों पर आतिरिक्त दबाव पड़ता है जरूरत से जादा एक्सराइस कर दे से बचे हाफते में 5-6 दिन हैं एक्सराइस करे कम से कम एक से दो दिन शरीर को आराम दे क्योंकि बिना ब्रेक के और लंबे समय तक एक्सराइस करने से मसल्स और टिशू ब्रेक होने लगते हैं जादा पानी पीना एक हेल्दी आदत है लेकिन जरूरत से जादा पीएंगे तो शरीर में उपर से सूधियम का लेवल घट जाएगा और टिशू उसमें सूजन आ जाएगी इस वज़े से दोरे पढ़ने की शिकायर भी हो सकती है अगर आप दिन में कई बार ब्रश करते हैं ये सोचके कि इस से आपके दान चमंकदार होंगे तो जरा रुप जाएगे तो कि जादा ब्रश करने से आपके मसूडों को भी नुकसान होता है जूस पीना एक हेल्दी हैबिट है लेकिस जादा पीने से आपको गैस्ट्रिक प्रॉब्लम हो सकती है एक गिलास जूस आपके दिन खर के लिए पर्याप है और हो सके तो जूस को तवज्जू देने की बचाये फ्रूट्स के सेवन पर ध्यान दे ग्राइब फ्रूट्स कई तरह से हमें फायदा पहुंचाते हैं लेकिन जादा सेवन करने से वज़न बढ़ सकता है तो ऐसे में जरूरी है कि आप अपने हेल्दी प्लैन में ये भी जरूर मेंशिन करें कि क्या कितना करना है बढ़ना आपकी हेल्दी रहने और उसके लिए की गई मेहनत के उल्टा आपको खामियाजा भूगतना पड़ सकता है वीडियो डेस्क अमरुचला टीवी नए दिल्ली